So Hello Guys, Welcome Back to my Europe Channel which is Navy's Bite Vlog So Guys, ये ब्लोग बहुत ही फड़ा फट स्टाउट मैंने कर दिया है क्यूंकि मैं पहुंच चुकी हूँ जारा के स्टोर में और वहाँ पे सेल लगे हुए हैं लेकिन मुझे सेल वाले एक भी कपड़े पसंद नहीं आया है क्यूंकि बहुत ही पुराने और आउट डेटे टाइप के थे लेकिन जो थोड़े बहुत पसंद आ रहे थे वो डिफेक्टिव पीस थे इसलिए उसको अवाइड ही किया लेना क्यूंकि अगर जब पहन ही नहीं पाओ तो लेने से कोई मतलब नहीं बनता और ये जो शर्ट है मुझे बहुत ही पसंद आया है और ये ओफर में थे लेकिन मेरे साइस के नहीं थे और बाकि जितने भी पीसेज लगे हुए थे वो मतलब आप उसको यूज कैसे करते मुझे समझ में नहीं आ रहा था मतलब कि बहुत स्लीबलेस था इतना स्लीबलेस तो साधी के बाद पॉसिबल नहीं है और यहां पर आप स्लीब वगेर अभी देख सकते हो हील्स वगेर अब बहुत ही अच्छे थे मुझे जारा के सूज बहुत पसंद आया में में शेक्शन में और वैसे फीमेल वाले में मुझे जादा पसंद नहीं आया है हील्स अच्छे थे लेकिन सूज वेगरा नहीं थे अच्छे और किड़ शेक्शन में भी बहुत प्यारे प्यारे ड्रेस थे लेकिन यहां से बस मैं एक जीन्स ली हूँ और मेरे पती देव ने शर्ट जीन्स अपने लिए लिए है और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है कि मैं अपने पती देव को मतलब हर ब्रैंड का एके कपड़े उनको दिलाते रहूं क्योंकि वो जल्दी खुद के लिए तो नहीं लेते हैं और ऐसा नहीं ले नहीं सकते लेकिन नहीं पैसे वेस्ट करते वो तो वैसे ब्रैंडेड ही पहनते हैं लेकिन जारा से नहीं लेते हैं तो जारा ऐसे भी ज्यादा फीमिल का चॉइस होता है यहां के ड्रेसे का तो मैं और मेरे पती देव और मेरे भाई गया थे डॉक्टर के पास तो वहीं से जारा में गया थे और फ्रेस अराइवल में जो ड्रेसेज थे वह काफी प्यारे लग रहे थे और कुछ-कुछ ड्रेसेज जो थे वह में को लगता है कि फाल्दू का पैसे बरवाद है जैसे कि कोई-कोई वूलेन टाइप का उसको टी टाइप का था टॉप सब तो वह मुझे यूजलिस लग रहे थे तीन हजार चारहजार के बाकी जो कुछ पहनने वाले अच्छे भी ड्रेसेज थे तो ठीक है ज्यादा कॉस्टली भी नहीं है और ज्यादा चीप भी नहीं है ठीक है और यहां पर फिटिंग रूम में आप अगर फिट करवाते हो तो उसके भी चार्जे जालग से लगते हैं जो कि मुझे बहुत ही आकवर्ड लगा इस चीज को जानके और यहां से हम लोगों ने शॉपिंग कर लिया और वहीं पर फूड कोड था वहां पर फूड कोड में बैठ गए यहां पर खाने के लिए और हम लोग हम तो बिना नहाए गये थे क्योंकि इस उबह में डॉक्ट तो मेरा भाई डूसा लिया था और हम लोग ने सीजलर और मुमोस कॉम्बो वाला लिया था उसमें कोल्ड रिंग वेगरा सब कुछ दिया जो काफी अच्छा था टेस्ट थीक था प्राइस के अकॉर्डिंग सो वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो पसंदार रहो तो प्ली से जादा मुझे जादा कॉस्टली नहीं लगता ठीक है सूज वेगरा तो आपको बहुत ही बजर्ट फ्रेंडली वहाँ पर मिल जागा और बहुत ही अच्छे अच्छे तो यही था आज तो जिन्स के लिए उसका फेटिंग करने के लिए दे दी हूँ वही पर पती देव का भी एक ट्राउजर पैंट था वह फेटिंग के लिए दी हूँ और एक शर्ट यह है तो वह मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी आपको ब्लॉग में और अभी समरींड सेल भी लगा हुगा है तो आपको धूमने पर साइद मिल जाए लेकि मुझे तो नहीं मिला और एक प्रेस पसंद भी आया तो मुझे वह गाँ आणिमल प्रिंट वाला तो वह मुझे मेरे साइज का नहीं था वैसे मुझे लगता सेल में जो बिल्कुल आउट्टेड वाले रहते हैं या फिर कुछ डिफेक्टी पीस रहते हैं वहीं लगा देते हैं लेकिन आपको अगर चुनने से अच्छा भी मिल सकता है तो आप वहां पर जाके थोड़ा आपको टाइम देना पड़ेगा तो कॉपिराइट का क्लेम आजा था इसलिए मुझे वोइस ओवर देना पड़ रहा था क्यूंकि वहां पर सौंग प्ले हो रहा था बैक्ग्राउंड में इसलिए मुझे वोइस ओवर रही है देखे कितना सीजलर गरमा गरम आचुके थे और यहां पर हम लोग सबना और य अच्छा थाटी था यह मुझे यहां का जो व्यू है ना यह फूड कोड का बहुत ही प्यारा लगता है जैसे एरफोर्ट पहुंच चुके हैं तो आपको कैसा लग रहा है यहां का फूड कोड क्यूंकि मैं पहले भी डाली हूं आप उसमें देखे होगे कि बहुत ही अच्